हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम एस की तरफ से दी जाने वाली रीडिंग कैंपेन न्यूमरेसी की वर्कशीट नंबर टेन सॉल्व करेंगे, जो कि 28 जनवरी 2022 की है, 28 जनवरी 2022 की है। आज की वर्कशीट क्लास टू के स्टूडेंट्स के लिए है और वर्कशीट की थीम है फ्लावर्स एंड फ्रूट्स। तो चलिए वर्कशीट सॉल्व करते हैं। पौधों की देखभाल। रविवार का दिन था, आसिफ के पापा की छुट्टी थी। उन्होंने सोचा कि आज अपने घर में लगे पौधों की देखभाल की जाए। उन्होंने आसिफ को इसके बारे में बताया। आसिफ को ये सुझाव पसंद आया। वह बोला, पिताजी, मैं भी इस काम में आपकी सहायता करूँगा। पिताजी ने पौधों की कटाई छटाई की और आसिफ क्यारियों से घास उखाड़ने और पौधों में पानी डालने में उनकी मदद करने लगा। जब आसिफ गुलाब के पौधों के पास पहुंचा तो उसका ध्यान गुलाब के फूल पर बैठी छोटी सी मधुमक्खी पर गया। उसे देखकर वह थोड़ा डर गया। पिताजी ने उसे समझाया कि उसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कीट पतंगे बेवजह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। आसिफ ने पूछा, पिताजी, ये मधुमक्खी फूल पर क्यों बैठी है? पिताजी ने कहा, मधुमक्खियां फूलों से रस चूसकर उससे शहद बनाती हैं। अच्छा, फिर तो ये हमारे लिए बड़ी लाभदायक हैं, आसिफ ने आश्चर्य से कहा। उसने कहा, पिताजी, फिर तो ये मधुमक्खियां वहां जाती होंगी जहां ज़्यादा संख्या में फूल खिले हों। चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों, बिन्नी मधुमक्खी भी उस जगह पर जाएगी जहां सबसे ज़्यादा फूल खिले हों। आप फूलों पर लिखी संख्या देखकर उस पर गोला लगाकर बताइए कि बिन्नी किस जगह जाएगी। तो बच्चों, बिन्नी मधुमक्खी उस जगह जाएगी जहां सबसे ज़्यादा फूल खिले हों। तो आपको देखना है कि कौन सी जगह सबसे ज़्यादा फूल खिले हैं, क्योंकि बिन्नी मधुमक्खी वहीं जाएगी। तो आपको उस संख्या पर गोला लगाना है जो सबसे ज़्यादा फूलों की संख्या दिखाती हो। पहली लाइन में आप देखेंगे ये पंद्रह, बारह, तेईस, आठ, तो सबसे ज़्यादा फूल कहाँ खिले हैं? यहाँ तेईस। तो बिन्नी मधुमक्खी कहाँ जाएगी? तेईस पर। दूसरी लाइन में अट्ठारह, बत्तीस, सत्ताईस, चौदह, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? बत्तीस। तो मधुमक्खी यहाँ जाएगी। तीसरी लाइन में फूलों की संख्या चौवालीस, बाईस, बीस, सत्रह, तो मधुमक्खी चौवालीस पर जाएगी। चौथी लाइन में फूलों की संख्या है उन्नीस, तैंतीस, उनतीस, पचास, तो मधुमक्खी यहाँ पर पचास वाली संख्या पर जाएगी, क्योंकि पचास इन सब में सबसे ज़्यादा है।
तो देखा बच्चों, हमने यहाँ पता लगा लिया कि बिन्नी मधुमक्खी कौन कौन सी जगह जाएगी। पहली लाइन पर तेईस में, दूसरी लाइन में बत्तीस पर, तीसरी लाइन में चवालीस पर और चौथी लाइन में पचास पर। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.